देखा जाए तो फॉर्म निकल चुके हैं और सबसे बड़ी बात होती है जब बच्चा तैयारी करता है तो उसके दिमाग में दो चीजें आती है तो वो कितनी आसानी से नौकरी ले पाएगा या कितना उसके लिए मिहनत करना पड़ेगा और दूसरी बात जब नौकरी मिलेगी तब क्या होगा salary उसकी क्या होगी, कितनी तंखा मिलेगी, क्या उसकी job profile होगी सबसे बड़ा प्रश्ण उसके दिमाग में यही आता है तो आज के session में हम लोग NTPC के बहुत बहुतीन पदों के बारे में जानेंगे कि कितनी salary आपको मिलने वाली है और सबसे अच्छी बात मैं बता दूँ, यह railway की जो job होती है वो बच्चों के लिए dream job ऐसे ही नहीं बन जाती है लाखों-लाख salary इसमें मिलती है और सब कुछ मैं बताऊंगा, आपको थोड़ी देख ले मेरी बात पर भरुसानी होगा लाखों salary, हाँ, एक लाख से जादा salary इसमें मिलती है आते हैं हम लोग सब कुछ यहाँ पर clearly discuss करते हैं कि यह है पूरा आपका salary structure आपका पूरा मैं salary slip भी आप सभी को दिखा दूँगा और बहुत बहुतीन तरीके से इसमें एक-एक चीज़ समझाने वाला हो जो इस बार NDPC की तरब से post आने वाले हैं अगर आप देखोगे तो इसमें chief commercial come ticket supervisor है यह इस बार नया पन स्रिजित हुआ है बहुत थोड़ा सा इसे जूम करके एक बार पहले post के नाम दिखा दूँ इसमें जो post के नाम है एक आपका क्या है chief commercial come ticket supervisor है जिसे CCCTS बोलते हैं और यह इस बार नया इससे पहले यह vacancy नहीं आई इस बार नया पर स्रिजित हुए है कई सारे बोल सकते हो कि कई सारे जो vacancy का ऐसारी post थे उनको merge करके यह post बनाए गया था सर्कुलर था मैंने आपको दिखाया भी था उसके बाद station master पुराने ही पर है level 6 की job है फिर good strain manager और सबसे ज्यादा तंखा वाली जो आपकी इस बार बोल सकते हो कि वेकिंसी है या post है वो आपकी यह good strain manager लाख्खों सहले मिलती है ज्यादा तक सहले मिल जाते है junior account assistant come typist जिसे JAA बोलते हैं उसके बाद senior clerk come typist हो गया फर्स CCTC होता है जो commercial come ticket clerk होते हैं इसी में आपके TTE जो TC की पद होते हैं वो इसी के अंदर का दाते है अकाउंट clerk हो गया junior clerk हो गया और आपके train clerk हो गया इस बार अगर बात किया जाए तो क इस बार गायब कर दिये गया है और बहुत सारे पद merge कर दिये गया है और उनको नया पद बनाये गया अब आते हैं सबसे बड़ी बात कि हम लोग कुस समय में देख लेते हैं थोड़ा पारकस्मेंट में किसकी कितनी salary मिलने वाली है तो यह तो notification में देखके देता है कि कौन सा pay level है और initial pay या basic pay का बात किया जाए तो वो भी देता है कि जब आप पर join करते हो मलब देखिए पहला जो increment लगता है वह एक साल के नौकरी के बाद लगता है और उसके बाद जो आपका basic pay है basic pay में increment लगता है लेकिन जब आप join करते हो तो आपका इस basic pay से इस initial pay से start होता है आप अगर level 6 की job से start करते हो तो आपका जो basic pay होता है वो 35,400 होता है वहीं पे जब आप level 2 पे आते हो तो 29,200 होता है level 3 वालों का 21,700 होता है level 2 वालों का 19,900 होता है ये basic pay लेकिन basic पे मतलब initial पे मतलब है कि यही आपको मिलेगा इसमें क्या होता है सरकार तमाम भत्ते लगाते हैं तमाम allowances लगाते हैं जैसे आपका क्या हो गया सबसे पहले DA हो गया जो DNS allowances बोलते हैं महंगाई भत्ता होता है महंगाई भत्ता अगर केंद सरकार की बात किया जाए तो केंद सरकार ने 50% कर दिया है और अब जो salary बन रही है वो 50% के आधार पे बन गई है तो 50% इसका 17, 27,700 का 29,200 का 14,600 होगा ऐसे 27,700 का 10,850 होगा और फिर 29,900 का 9,950 होगा यह आपका क्या है यह आपका इसी में जुड़ेगा इसके बाद आता है आपका HR-A HR-A जो होता है house rent allowances होते हैं मतलब कि railway में वैसे maximum जो पद होते हैं उनमें railway quarter allot की जाते हैं तो जब railway quarter आपको allot हो जा होगे तो उसी rent का भगता देता है railway और हर department देता है तो उसे हम लोग HR-A बोलते हैं और यह डिपेंड करता है कि सिटी में आप जॉब कर रहे हो जैसे तीन सिटी में करेंगे तो जो हमारी सबसे बेहतरीन सिटी होती है एक सिटी की बात कर लो वहाँ पर 30% किसका basic pay का 30% मिलत से कटेगरी में और सी करें में सहर को X by Z में डिवाइड किया जाता है कोई कसबा है कोई गाव है उसे जट क्या जाएगा उसके बाद आता है एक train allowances, train allowances भी क्या होता है maximum जगह तो X में मिलता है और कुछ जगह Y जड़ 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 जो X ज़ादा है और कई ज़ड़ एक तो आपका ट्रेवलेंस होता है कि आप अपने घर से अपने रूम से अपने बोल सकते हो कि क्वार्टल से और इसे आपका किराया लगता है उसे ट्रांस्पोर्ट्ट अलविंसे बोलते हैं तो वो हमारा क्या होता है, वो हमारा TA में calculate होता है, उसके बाद आता है किलोमीटर allowances, railway में दो पद ऐसे हैं, जो बोल सकते हो कि आपका किलोमीटर allowances के अब में बोला जाता है, किलोमीटर allowances मिलता है, जिसमें एक तो technical category में local pilot है, बहुत पैसे कमाते हैं local pilot भी अगर आपको पत जो train manager होते हैं, जो दिखा रहे होते हैं, हाँ भाई train घंडी दिखा रहे हैं, पीछे डब्बे से, आगे डब्बे से, ये train manager बोला जाता है, और इनको किलोमीटर allowances मिलता है, मतलब कि जितनी जादा train चलती है, उतना जादा इन्हें रुपए मिलता है, और ये on average देखा जा उसके बाद cell allowances होता है, कि आप किस cell में हैं, वो मिलता है, वो भी कुछ खासी पदो में मिलता है, सब में नहीं मिलता है, उसके बाद आपका leave allowances मिलता है, मतलब जो आप इसमें railway में ऐसी category होती है, कि भले ही बोल सकते हो कि national holiday हो, लेकिन आपको तो duty करना ही होता है, जैसे holy ह दिवाली हो, कुछ भी हो, लेकिन जो लोको पाइलेट है, वो चुट्टी नहीं ले सकता, उससे तो train चला नहीं है, वहना train अगर नहीं चलाएगा, तो जो holy दिवाली में लोग अपने घर जा रहे है, घर से duty जा रहे हो कैसे जा पाएंगे, कि train public transport सारे बंद कर दिये जाए आप समझिएगा, तो ऐसे लोको पाइलेट हो गया, ऐसे ही जो train manager होते है, उनको भी क्या मिलता है, उनको भी कई सारे पद होते हैं, जिनमें आपको क्या मिलता है, जिसमें national holiday जो आपके allowances होते हैं, जिसे NHA बोला जाता है, या फिर आप leave allowances बोल सकते हो, तो यह किस category में मि गया, good stream manager में मिल जाता है, और भी कई सारे category के post होते हैं, जिनमें आपको यह मिलता ही मिलता है, और बहुत सारे ऐसे भी हैं, जो level 2 के पद हैं, उनमें नहीं भी मिलता है, बाकी आपका address allowances हो गया, पहले 10,000 annually मिलता था, यह सालाना मिलता है, यह monthly नहीं मिलता है, ध्यान दि तो इस प्रकास से अगर हम gross salary देखें, सब को अगर जोड लिया जाए, तो जो सबसे, जिसे बोलते हैं कि एगर NTPC की कोई राजा जौब है, मतलब की सबसे ज्यादा repetition वाली जौब है, सबसे ज्यादा power power, मतलब की जब आप station पे हो, जब आप अपने kevin में हो, जब आप जह कर रहा हूँ, ताकि आप कम गमें में सारी चीजे अच्छे से समझ पाओ, तो यहाँ बगार देखा जाए, तो यह सबसे बेहतरीन पद, राजा पद है, जिसमें आपकी जो salary बनेगी, gross salary जो आपकी बनेगी, वो cities के हिसाब से, जिसे XYZ city बोल दे, तो अगर आप X city में, तो आपका करता है, 14% सरकारत देती है, अभी जो GIOI है, उसमें 14% आपका भी होगा थोड़ा net आपका income और मतलब कम होगी, तो deduction होते हैं, और deduction के बाद आपकी जो net income होती, in hand salary जो से बोला जाता है, वो आपकी यह cities के हिसाब से, मतलब अगर आप level छेके, जो आपका CCCTS पद है, NTPC में, उसमें अगर आप X category में हो, तो 64, Y में हो, तो 60 और Z में हो, तो आप 55,000 salary in hand लेके जाओगे, वही बगर बात किया जाए, तो station master का भी लगबग ही पर सेम रहता है, लेकिन station master में कुछ allowances और भी जादा होते हैं, हैना अगर station master की बात किया जैए, जैसे in night duty allowances कर दिय होता है, जबकि जो आपका यहाँ पे, जो CCTS, आपका, जो CCTS आपकी job है, जो इस समय पहली बार बनाई गई है, इसमें night duty का कोई पाउधान नहीं है, इसमें generally क्या होते है, जो DRM office है, या फिर आप बोल सकते हो कि, जो आपके headquarter से, वहाँ पे आपकी posting होती है, तो सुबह आ एक गंटा जो आप extra बढ़ाते हैं, वही आपका एक दिन last में क्या कर दियाता है, आपको छुट्टी दे दी जाती है, तो यह benefit होता है, और इसलिए खास कर अगर लड़कियों के लिए बोला जाए, या फिर ऐसे लिए बोला जाए, कि जो बहुत जद़ पैसे की पीछे नह है, लेकिन इसमें क्या होता है, रात में भी आपकी duty लग सकती है, आपके उपर बहुत जदा load होता है, बहुत जदा tension होती है, सब को manage करना है, इस station में सारे, जिस station पे आप होगे, वहाँ पे जो employees है, जो आपके subordinates है, आपके नीचे के लोग है, उनको आपको manage करना है, के लिए भी facilities देनी पड़ती है, तो वह थोड़ा सा hectic job होता है, लेकिन salary यहाँ पे देखा जाए, station master की, तो उससे भी बहतर है, 76,000 X में, और अगर बात किया जाए, Y में तो 70,000, और Z में बात किया है, तो 6-8,000, अब आते हैं, जो सबसे यादा salary वाले, यह मैं उन करता हूँ, जो खासकर boys के लिए, दूसरी बाद girls के लिए उतनी बेतनी job नहीं है, बट खासकर boys के लिए, और जिनकी अभी साधी नहीं हुए, 18-22 साल की उमर मेंन की नौकरी लग गई है, उसके राद अभी पूरा जीवन पड़ा हुआ है, पाच्छे साल बाद साधी करना चाहते, खुब पईसा भर ले, माला माल हो जाए, एक दम देलम पेल पईसा कमाये रहें, जो चाहें जीवन का वो अपने हथी आ ले, तो वो खुब पईसा लूटना है, तो आप गुड स्टेन और मेनेजर वाला, यह जो आपकी पोस्ट हाई की तो आपको बताऊंगा प्र प्रेफरेंस भरोगे, आप सैलरी को देख रहे हो, आपको बने जॉब प्रोफाइल को देख रहे हो, आप आगे की स्टेडी को देख रहे हो, आपके परिवार को देख रहे हो, उसके अपका प्रेफरेंस में बताऊंगा, तो यह बहुत बेटीन है, इसमें लेबल 5 की तो ह है 29-30 अगर आप देखोगे इसमें एचारे भी आपको इस प्रकार से मिलता है या आप देख सकते हो कि यह अलग-अलग सिटीज वाइज है और ट्रेन रहेंस भी इसमें मिलता है चल्वन सो आपको एक सिटीम और वाइजड में है तो आपको 2700 मिलता है जो ट्रांस्पोर्ट यह बहुत बड़ी चीज है जितना आप ट्रेन के साथ दोड़ोगे जितना ट्रेन में रहोगे जितना ज़्यदा चलोगे वह आपका बहुत ज्यादा मिलता है फिर इसमें एक्सेल अलाविंस भी लगबग 500 मिलता है और जो नाइट डूटी अलावंस से इसमें काफी ज्या मिलता है तो ग्रॉस इनकी जो बनती है वो 95,000 और 95,000 मैं मिनिमम बोला हूँ जो पहली सेलरी वाले बच्चे भी है कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ज्यादा ट्रेन के साथ डूटी लग जाती है तो उनके एक लाग 20,000 एक लाग 12,000 एक लाग 15,000 तक सेलरी इसमें बनी है इसी को मैं बोला हूँ एक लाग अतक सेलरी इले में एंटी पीसी की लेवल फाइब की जॉब में सूचो लेवल फाइब की जॉब कोई बहुत नहीं 200 ग्रेट पे की जॉब होती है अगर यहाँ पर बात किया जाए 200 या 800 ग्रेट पे सॉरी मैं ग्रेट पे में कंफ्यूज ह कोई नौकरी मिली ही नहीं है बिल्कुल बोल सकते हो कि कि एक दम ब्यापारी वाली नौकरी है कि पैसा ही पैसा आप लुक चाहत रहो है ना और इसमें आप एक लाग से जादा तक क्ली आने है तो multiplier किया हो सकता है ऐसे अगर हम बाकी में देखेंगे जैसे आपका क्या हो गया लेवल 5 में जैसे जी जुनियर अकाउंट असिस्टेंट हम टाइपिस्ट होता है ठीक है यह आपका क्या होता है अगर यहां पर बात करेंगे तो सुबा 10 से लेकि 5 तक के ही ड्यूटी होती है उसके बाद अपने घर जा सकते हो अगर आपका ड्यारम ऑफिस वगरा है तो 9 से 5 लेकिन आपको सनिवार और रमिवार दोनों छुटती मिलती है फिर अपका सीनियर क्लरकम टाइपिस्ट है इसमें भी अगर आप सारी सैलरी देख तो लेवल 3 और लेवल 2 में जहिसी बात है इनका ग्रेट पे ही कम होता है उन्नीस नौसों से स्टार्ट होता है तो यहाँ पे थोड़ी बहुत तो सैलरी कम होगी प्लस इनमें अलावंसे जैसे डिये तो सभी को मिलेगा जैसे अगर हम बात करें तो ट्रांसपोर्ट अलाव inhand salary 432,37 और 35 यकीन माननी है कोई भी level 3 की job जो 2000 लेवल 3 की job माननके चलो कोई अहां 22000 बोलो कि grade पे की जो job होती है inhand salary जो पहली बार बनती है वो 30-322 बनती है maximum चाहे राजिशकार हो चाहे के दे सरकार हो लेकिन अगर यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे salary 42,000 तक बनती ह इन हैंड ये बात समझिएगा और ये बेहत्री इसलिए बोलाता है कि railway में कुछ भी नहीं मिलता है तब भी आपको एतने allowances लग जाते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा फाइदा मिलता है ऐसे कर हम बोलेंगे कि और ये जो cc जो cc tc यही आपका क्या हैट कि यहीं पर बच्च ऐक होता है कि उपर यी कमाई करना चाहता है तो जो tt वाले हैं आज कल बहुठ app का जमान हो गया लेकिन आज के समय में भी टी ओ вокруг कमा लेता है यह TT ही जो promote होके जाते थे level 3 से level 5, level 5 से level 6 वो promote होके इस पत पे जाते हैं जो CCCTS जो पत है यह promote होके जाते थे अब इसको अलग से पत बना दिया गया है हाला कि अगर इस बार देखोगे तो इस बार काफी ज़्यादा vacancies इसमें हैं मतलब कि 1700 के आसपास लगभग इस वाले पत्पे हैं लेकिन यह नए पदस्रजित किये गए हैं नए पदस्रजित किये गए हैं इसलिए आपको जादा दिख रहा है क्योंकि यह केवल 15% direct recruitment से है बाकि आपका promotion से ही है तो अगली बार जब आएगी vacancy तो इसमें उतनी ज़्यादा नहीं होगी तो जो बच्चे इसकी job लेना चारे है खुब मन लगा के पढ़ाई करो ताकि यह लग जाए क्योंकि अगली बार यह vacancies आपकी कम होने वाली है साथ में अगर हम लोग बात करें तो level 2 में अगर आप देखोगे तो 49, 36, 34, लगबग हर सारे post पे level 2 वाले पे कितने बढ़ना है लगबग सभी में आपका इतना ही बन लाए एक आपका जो यह last वलब पद होता है अगर train clerk की बात किया जाए तो इसमें कुछ allowances है जैसे इसमें leave allowances और night duty allowances भी मिलता है तो इनके पर्क थोड़े से जादा होते है बलब अगर यहाँ पर 35,000 है तो यहाँ पर 2,500 रुपे जादा मिलता है 37,000 मिलता है तो एक बहुत बहुत बहुतरीन अगर मैं इसे थोड़ा छोटा करके एक page पे अगर आप इसे देखना चाओ screenshot लेना चाओ तो बहुत बहुत बहुतरीन आपके लिए यहाँ पर यह पद है और बहुत बहुतरीन आपके लिए salary structure है तो मैं तो यह बोड़ूगा कि भाई, पूरा अग्दम लगा दो, पूरी महलप लगा दो और team परिक्षप्लस इसके लिए आपके लिए बहुत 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 इसके लिए course भी launch कर दी है और आप उस course से जुड़के, अब आप सोचो कि आपको एक लाख रुप लगा के महनत कर दो और team परिक्षप्लस इतनी ज्यादा महनत आपके साथ करने के लिए तयार है कि अगर आपने सोच लिया तो हम आपका सोच को साकार कर देंगे, आपकी सपने को साकार कर देंगे, ये बात दिमाग में रख लो, मात्र 1199 का आप railway के कोई भी batch लोगे, आप group course है आपका, उसी में आपका, अगर बच्चे बिलीब नहीं कर देंगे, सब कुछ मिल जा रहा है, हाँ वाई, सब कुछ मिल जा रहा है, complete course है आपका, इसमें आपको live classes, recorded classes, live classes, recorded class के बाद जो आपकी class की notes होते हैं, फिर आपकी जो booklet notes हैं, जो किताबे हैं, e-book हैं, वो आपक तीन तरीके से, साम को 6 बजे science की class मैं खुद ले रहा हूँ, 7 बजे GKS चलती है, 8 बजे maths ले रहा हूँ, और 8 बजे ही चलती है आपकी reasoning की class, last के 3 दिन में, तो एक बहुत बहत बहतरीन आपका यहाँ पर पढ़ाई का structure भी करवाया जा रहा है, तो team परिक्षा प्लस से subscribe और अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलेगा, बाकि कोई भी अगर आपके doubt से हैं, तो आप comment box से पूँ सकते हैं, फिर में लोगा बहुत बहुत धनेवास, अभी का बहुत बहुत आप है